किया वर्ल्ड कप के दोरान विराट और रोहित में हुआ था टकराद ? क्या वर्ल्ड कप में टीम इणिया को भ़ारी पड़ी विराट रोहित की दनातनी ? वर्ल्ड कप के बाद अपनी पहली सीरिस खेलने के लिए न एटीम का एलान हो चुका है टीम इंडिया वेस्ट इंडिस के दौरे पर रवाना होने वाली है लेकिन उससे पहले ही मीडिया में टीम के खिलाडियों के बीच अन्बन की खबरे सामने आ रही है खबर है कि टीम इंडिया में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा वर्ड कप के दौरां थी टीम दो गुटों में बढ़ गई थी टीम से जुड़े कई फैसलों पर विराट कोहली और रोहित शर्मा के बीच मद्धेत की बाद भी सामने आ रही है दरसल गल्फ न्यूस ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि टीम इंडिया वर्ल्ड कप में दो खेमों में बढ़ कर खेली रिपोर्ट के मुदाबिक न्यूजिलेंड के खिलाव सेमी फाइनल मैच में मुहमेद शमी को अंतिम 11 में शामिल नहीं किये जाने के फैसले से रोहित और उनके साथ के खिलाडी नारास थे शमी ने वर्ल्ड कप में जबरदस्त गेदवाजी करती हुए चार मैचों में 14 विकेट चटकाए थे जिसमें एक हैट्रिक भी थी वही रमेंदर जडेजा को भी वर्ल्ड कप के मैचों के दौरा नजर अदास किये जाने को लेकर भी दोनों में मत भेथ थे जडेजा ने बाग में सेमी फाइनल में मौका मिलने पर जबरदस पारी खेली वैसे भी सेमी फाइनल की टीम पर नजर डाली जाए तो इसमें सच्चाई नजर आती है न्यूजिलेंड के खिलाफ सेमी फाइनल मैच में जब जडेजा चौके छक्के लगा रहे थे तब रोगी शर्मा ड्रेसिंग रूम में उनका उत्साप बढ़ा रहे थी कहा जा रहा है कि अगर सेमी फाइनल मैच में शानदार फॉर्म में चल रहे गेन बास मोहमेच शमी को मौका मिलता तो शायद नतीजा कुछ और ही होता सेमी फाइनल मैच में गेन बास खास कर स्पिनर संघर्ष करते नजर आए इसके चलते न्यूजिलेंड सम्मान जनक स्पोर बनाने में काम्याब रहा वर्ल्ड कप के बाद वेस्ट इडिस दौरे के लिए ये कहा जा रहा था कि विराट अराम करेंगे और उनके जगा बंडे और T20 की कमान रोहित को दी जाएगी लेकिन तनातनी के दावों के बीच विराट ने अराम करने का विचार्थ याग दिया और शायद कप्तानी चिनने के डर से वेस्ट इडिस जाने के लिए तयार हो गए अब इन दावों में कितना दम है ये तो विराट और रोहित ही जाने लेकिन बीना आग लगे दुआ भी नहीं उठता है इंडिया न्यूज वारल की रिपोर्ट